सब्सक्राइब बच्चों नमस्कार आज हम आपकी वरक्षीट नमबर पांच क्लास चठी विग्यान को डिस्कस करेंगे आज की वरक्षीट में हम बात करेंगे पोधे के विभिन भागों के बारे में तो जो चार में इन भागों की बात करेंगे, फूल, पत्ती, फल, तना और जड़, इसमें पांच दरखे हैं लेकिन फूल बात में जो है फल बनते हैं, तो पोधे के विभिन भागोई जो बात करते हैं तो पोधे में जड़, तना फूल और पत्तियां, जड़ जमीन के नीच अगर हम बात करें तो we'll talk about the different parts of plant like flower, leaf, fruits, stammine, roots. So when we talk of different parts of plants, we have to know that which part is doing what, कौन सा आंग क्या काम कर रहा है और आधार पे आज का आपके प्रेशन उत्तर में. पहले हिंदी में देख लेते हैं पहला है हमारा तना तना क्या करता है ये पोधे को सीधा रखता है और पानी और खनीजों को पत्तियों तक और भोजन को जड़ों तक पहुंचाने में मदद करता है जड़े ये पोधे को मिट्टी से पकड़ते हैं और मिट्टी से पानी और खनीजों को अवशोशित करते हैं और मिट्टी के कटाव को भी से भी बचाती हैं पत्तियां क्या होती हैं? हरे रंके होते हैं प्रकाश संशलेशन की प्रकिरिया द्वारा पोधे के लिए बोजन तियार करती हैं कैसों के आदान प्रदान में भी मदद करती है फूल रंगीन होते हैं और पराकन के लिए कीडों को आकर्शित करते हैं फिर फलो में विक्सित होते हैं इन में से सुख दायक गंध होती है या इन में अच्छी स्मेल आती है likewise we'll see in the English medium also stem it keep plants upright and help in transportation of water and minerals to leaves and food to roots green in color and prepare food for plant by the process of photosynthesis also help in exchange of gases and flowers these are colorful and attract insect for pollination then develop into fruit and these have soothing smells so this is the worksheet number five for you like it thanks for watching do subscribe the channel thank you